नमस्कार दोस्तों, आज हम आ चुके हैं kannauj के पास विसंधुआ गांव में और इस गांव में किसानों का आलू बर्बाद हो गया और कई किसानों का लगभग पाँच से दस बीघा और पंद्रह बीघा आलू बर्बाद हुआ, अभी तक जमा नहीं। तो ऐसे कई किसान हैं जिनसे आज आपको मिलाने वाले हैं और इनका भी जो है एक भाई है जिनका पंद्रह बीघा आलू बर्बाद हो गया एक गलत दवाई की वजह से। आ, तो भाई इधर आओ। आ, तो भाई आपका नाम क्या है?
राम मोहन दुबे।
तो आपने कितने बीघा आलू गाड़ा था इस?
हमने तेरह बीघा गाड़ा था।
तेरह बीघा। जो आपने आलू में कौन सी दवाई का छिड़काव किया था?
मानसेरिन, क्रिस्टल कंपनी की मानसेरिन से।
हम्म, तो ये दवाई पहले से आप इस्तेमाल करते हैं अपने आलूओं में या इस साल ही आपने यूज किया था?
हम परमानेंट यही दवाई चल लगा रहे थे।
अच्छा, जब भी आप आलू गाड़ते हैं।
जी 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 पहले ये बायर की आती थी, इस बार क्रिस्टल की आई, तो हमें तो दुकानदारों ने बताया कि वही चीज़ है, तो मैंने
हम्म, अच्छा अच्छा। तो आपको ये पता कैसे चला कि आपका, आपके भी आलू में ये दिक्कत है, आपको आपका आलू जम नहीं रहा, आपको पता कैसे चला?
हम करीब दस दिन बाद ये बात खबर अखबार में निकली तो हम भी दस दिन बाद देखने आए अपने खेत में, तो एक भी बीजा में जर नहीं निकली और हमारा वैसा का वैसा रखा हुआ था।
देखने है कि हाँ क्या दिक्कत है। अच्छा, तो आपने तेरह बीघा आलू में एक ही दवाई का छिड़काव किया था?
हाँ जी, एक दिन ही और एक ही दवाई लगाई थी।
आ, कब आपने आलू खेत में गाड़ा था?
आलू हम मैंने तो गाड़ा था, एक आलू तो करीब छः सात दिन पहले गाड़ दिया था, दूसरा थोड़ा छः सात दिन बाद गाड़, हाँ आगे पीछे गाड़ा था।
थोड़ा आगे पीछे, आगे पीछे गाड़ा था।
हाँ हाँ और
तो ये सभी खेतों में यही दिक्कत है?
हाँ सभी में एक सत्ताईस तारीख को गाड़ा था, दूसरा उसके चार पाँच दिन बाद गाड़ा था, दीपावली बाद बाद में।
हम्म, बाद में गाड़ा होगा। तो ये कितने दिन बाद आपको पता चला कि आपकी भी खेत में ये दिक्कत है?
हमने करीब दस ग्यारह दिन बाद देखा तो उसमें कुछ निकल ही नहीं रहा था, वही दिक्कत है।
हम्म, वही दिक्कत थी कि हाँ, जो पत,
फिर हम तो
वही किले के पास ये मोटापन आ जाता है।
किल, किल्ले के बाद जो ये मोटा मोटा हो जाता है ना, ये ये मोटापन आ
ये
जी।
जाता है, इसी वजह से आल, आलू जम नहीं रहा था।
जी।
जी जी जी
तो अभी ये वही खेत है ना?
जी।
जी एक ये खेत है, एक और दूसरा, ये आठ बीघा का खेत है।
हाँ, तो ये कितने बीघा का खेत है? तो आठ बीघा का ये खेत और बाकी खेत कहाँ है आपका?
ए, एक यहाँ से थोड़ी दूर पे है, यहाँ से करीब छः सात सौ मीटर दूर।
अच्छा, तो अब आप इसमें क्या करेंगे?
अब इसमें हम बीजा तो लेके आए हैं, अब गाड़ेंगे, अब क्या करें, दोबारा करेंगे।
दोबारा आप करेंगे क्योंकि अब तो टाइम तो चला गया वैसे भी।
हाँ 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 दोबारा गाड़ेंगे तो
टाइम चला गया लेकिन इतनी लागत लगी हुई है और कोई गेहूँ भी नहीं इसमें हो सकता है तो इसका ये भी मजबूरी है इसलिए।
लागत, हाँ, क्योंकि आपने खाद पानी जो डाल, हाँ, ज़्यादा हो, हो ही नहीं पाएगा, हो ही नहीं पाएगा क्योंकि लागत ज़्यादा है, लागत ज़्यादा है।
अब कर्ज अब कर्ज अर्ज लेके अब दोबारा आलू गाड़ रहे हैं।
अच्छा, तो ये जो आपने तेरह बीघा आलू गाड़ा था, आपका खुद का था या आपने कहीं से ख़रीदा था?
ये हमने खुद का नहीं, पिछली साल हमने नया बीजा लिया हुआ था तो उसी से बीज बनाया था, तो वो आलू तो मेरा खुद का था।
अच्छा, तो वही वही था, हाँ, खुद का आलू था। तो ये आपकी लागत कितनी लग गई थी लगभग तेरह बीघा में?
अब इस बीजा तो हमारा था खुद का, इसके बाद में खाद की लागत, हम खाद लाए थे करीब पैंतीस हज़ार रुपए की खाद लाए।
हम्म, पैंतीस हज़ार रुपये की खाद।
जी जी हाँ, पैंतीस हज़ार की खाद हमने डाली हुई थी।
अच्छा, और बाकी के खर्चे जो ट्रैक्टर के खर्चे हों?
और हमारी जुत जुताई जुताई का खर्चा है और लेबरी खर्चा है, हाँ और बीजा बीजा लगभग में पचास हज़ार का मान लीजिए बीजा, क्योंकि
हम्म,
उठाई है
अभी हम दोबारा में बीजा मोल लेके आए हैं मोल लेके आए हैं, वो हमको पैंतीस हज़ार रुपये का पड़ा, जबकि हम बीजा लिया है।
बीज आप दोबारा मोल लिए होंगे। हम्म।
हम
उसके बाद जब पहले तो आपको खुद का था,
हाँ हाँ
जी
जब आपके खेत में दिक्कत होगी तो आपने दोबारा बीजा खरीदा होगा बाहर से, फिर उसके बाद आपने आलू गार्डन के लिए तैयार।
जी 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 जी
तो अभी आपने ये आठ बीघा खेत जुतवा दिया है।
आठ नहीं तेरह बीघा ही जुतवा दिया।
जी आठ नहीं तेरह बीघा जुता हुआ, वो भी जुता
अच्छा
दोनों ही
हुआ पड़ा है,
अच्छा, दोनों दोनों खेत
गाड़ेंगे एक साथ ही।
वो भी जुता हुआ है।
जुतवा दिए आपने। हम्म, तो भाई आपका कितना गया है?
नहीं मेरा नहीं गया है।
अच्छा, तो आपके भाई किसी का गया है ना?
हाँ तो, चाचा जी का गया है दो बीघे।
चाचा जी का गया दो बीघा।
जी।
तो उनको भी सेम समस्या होगी, उन्होंने इसी दवाई का, हाँ यही दवाई दवाई का छिड़काव किया होगा।
बस बस यही यही। जी वो भी खेत जुत गया है कल वो भी गाड़े जाएँगे।
तो हम्म, तो आप लोगों ने अभी तक अ, कहीं शिकायत की है इसकी?
अब हम कहाँ शिकायत करें, हम शिकायत विकायत तो नहीं की है हमने।
सिर्फ़ हम यही सोचते हैं कि पहले अपनी व्यवस्था करके ये गाड़ लें।
पहले हम इसे गाढ़ें,
हाँ।
ये पूरी साल की
हम्म।
ये ये मेन काम है हमारा।
व्यवस्था जा रही है।
हम्म।
हम शिकायत के पीछे पड़े रहें तब तक हाँ हमारा समय
तो आपका समय बर्बाद होगा। वैसे भी आपका काफ़ी नुकसान हो गया क्योंकि आलू में सबसे ज़्यादा लागत लगती है।
ये तो क्लियर है कि आगे रिस्पांस नहीं अच्छा मिलेगा मौसम के
उत्पादन तो हमारा
हाँ,
अनुसार।
गिर गया।
उत्पादन क्योंकि समय हर चीज़ का एक समय रहता है, अब टाइम भी ओवर हो, हो गया, तो कहीं ना कहीं आपका जो इसमें जो लागत पानी लगी इसी के चक्कर में आप आलू गाड़ रहे हैं
जी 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 जी। हाँ हाँ।
जी जी लागत के ही कारण आलू गाड़
जी जी।
लागत की वजह से।
रहे हैं नहीं गेहूँ भी नहीं हो सकता।
हम्म। हाँ, गेहूँ ज़्यादा लागत में गेहूँ, हाँ गेहूँ नहीं होता है, तो इसीलिए आपने आलू कर रहे हैं।
ज़्यादा लागत में गेहूँ नहीं हो सकता। जी।
जी जी।
तो अब जो आपने आलू लिया है इसमें कौन सी दवा छिड़काव करेंगे?
इस बार तो हम हमारी आज कतरिया कट रही है, हमने क्रश वो लिया है इमस्टो
हम्म।
इमिस्टोली
इमस्ट इमस्टो डाली है।
एमेस्टो। तो जिन लोगों ने एमेस्टो छिड़काव किया था उनके आलू सही जमे हैं?
जी।
एमेस्टो के हाँ ज़्यादातर सही जमे है, ए, ए,
सही जमे हैं।
जी जी।
एक एक लोगों का गया हुआ है एमेस्टो का भी, हाँ एक लोगों का गया हुआ है।
उसमें भी गया है। तो ये दवाई का पता कैसे चलेगा कि ये दिक्कत है दवाई? क्योंकि आज हम जब वहाँ से बात करने गए थे तो उन्होंने बताया कि जो लोग दुकानदार होते हैं तो उनके यहाँ दवाई लेने से पहले जो दवाई की एक एक्सपायरी डेट होती है, कभी जो दुकानदार आपको दवाई बेचने के चक्कर में जो दवाई बेच नहीं पाती पिछली साल, तो दूसरी साल बेचने के लिए लोग एक्सपायरी डेट की दवाई दे देते थे। कहीं ना कहीं इसी वजह से आप लोगों को ये दिक्कत हुई है।
नहीं हमारे पास उसका बोतल रखा हुआ है।
नहीं नहीं एक्सपायरी डेट
बोतल रखा है।
हाँ हाँ जुलाई उस उसमें जुलाई मेड
बोतल रखा कोई एक्सपायरी डेट नहीं।
हम्म।
हुई है वो जुलाई 2022 और एक्सपायरी डेट उसमें दे रहे हैं जुलाई 2024।
अच्छा अच्छा। अच्छा, तीन चार साल तक वो वैलिड रहेगी, दवाई में कोई दिक्कत नहीं होगी।
हाँ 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 कोई दिक्कत नहीं दवाई में।
तो अभी तक आपने कंप्लेंट नहीं किया, लेकिन इसके लिए जो ऊपर कंप्लेंट पहुंच गई है और उम्मीद है कि जितने भी किसानों का जो आलू गया है इस दवाई की वजह से, तो इस कम, ये कंपनी क्लेम भरने के लिए वहाँ से ऊपर से ऊपर से आदेश गए हैं और देखते हैं आप लोगों को कितना इसमें क्लेम देती है वो।
जी जी। अब हमें मिल जाता है तो।
ठीक है। तो ये वही खेत है जो जुत चुका है और इसके जो आलू आप देखेंगे तो इसमें जो जैसा आपके घर पे जैसे अंकुरित हुआ था उतना ही है अभी तक, कोई फर्काव अच्छा, कोई प्रभाव नहीं पड़ा अभी तक।
जी जी। जी बस ये होता है ये मोटा मोटा ऐसा होने लगता है। नहीं।
तो हाँ, तो ये दिक्कत है कि जैसे आलू इसमें खेत में जब गाड़ा गया तो उसके बाद सिर्फ ये जो है ना ये अंकुरित हो, होता है, यही मोटा मोटा हो गया और बाकी का इसमें कुछ नहीं हुआ।